आप सभी का पुनः स्वागत है Live Study Lifetime पर। और आज हम देखने जा रहे हैं B A part third year की जो हम ज्योग्राफी की शीट बना रहे हैं वो हमारी दसवें नंबर की सीट है। और आज जिस विधि का नाम है उस विधि का नाम है मार्केट प्रक्षेप, यानी बेलनाकार मार्केट प्रक्षेप विधि, जिसका जो डायग्राम है वो कुछ इस प्रकार का डायग्राम बनेगा। और ये किस प्रकार बनेगा वो हम वीडियो में आगे देखेंगे विस्तार के साथ, विवरण के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन ऑल कर ले, क्योंकि मैं बी एस रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक भी करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज जो हम विधि देखने जा रहे हैं उस विधि का नाम है मार्केटिंग प्रक्षेप विधि। मार्केटिंग प्रक्षेप विधि का प्रश्न कुछ इस प्रकार से ही आता है। आपके प्रश्न में अधिक से अधिक मापनी चेंज हो सकती है और अंतराल चेंज हो सकता है, लेकिन उसकी जो कैलकुलेशन रहेगी वो यही रहेगी। उसका जो डायग्राम बनाने की प्रक्रिया रहेगी वो भी इसी प्रकार रहेगी जिस प्रकार अब हम आगे वीडियो में डायग्राम बनाएंगे। सर्वप्रथम हम इसकी कैलकुलेशन देख लेते हैं किस किस प्रकार से। सर्वप्रथम हम आर निकालेंगे, पृथ्वी का अर्धव्यास जो कि आपको मालूम होगा, उसमें हम हमारी मापनी जो हमने मानी है उसका डिवाइडेशन भाग दे देंगे तो हमारे पास 2.1 सेंटीमीटर आ जाएगा। लेकिन हमें चाहिए भूमध्य रेखा की लंबाई, उसके लिए सूत्र है टू पाई आर का मान रखेंगे और हमारे पास आ जाएगी थ्री तेरह पॉइंट टू सेंटीमीटर। दिए गए अंतराल पर दो संलग्न देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी ज्ञात करने के लिए हम इस सूत्र का यूज करेंगे जो कि है टू पाई आर इंटू बीस बटे तीन सौ साठ, मान रखेंगे और हमारे पास आ जाएगी पॉइंट तिहत्तर सेंटीमीटर। ये रही बात देशांतर रेखाओं की। अब आते हैं विभिन्न अक्षांश वृत्तों की भूमध्य रेखा से दूरी, यानी कि जो हम अक्षांश रेखाएं दर्शाएंगे उनकी भूमध्य रेखा से दूरी कितनी रखनी है वो हम डिग्रियों के हिसाब से निकालेंगे। जैसे कि बीस बीस डिग्री अक्षांश वृत्त की भूमध्य रेखा से दूरी, उसका सूत्र है point three five six into R, R का मान हम इसमें रखेंगे टू पॉइंट वन, तो हमारे पास आ जाएगा पॉइंट पिचहत्तर सेंटीमीटर। इसी प्रकार हम चालीस डिग्री का और इसी प्रकार हम साठ डिग्री का और इसी प्रकार अस्सी डिग्री की हम दूरियाँ निकाल लेंगे। तो चलिए अब डायग्राम बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए डायग्राम बनाने के लिए सर्वप्रथम हम एक भूमध्य रेखा खींचेंगे जिसकी जो लंबाई रहेगी वो हमारे प्रश्न में है तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर की एक सरल रेखा खींचेंगे। याद रखिएगा इसे आप मिडिल में ना खींचें और ज़्यादा ऊपर भी नहीं, ज़्यादा नीचे भी नहीं, हल्का सा नीचे रखें मिडिल से थोड़ा सा, क्योंकि हमारा जो डायग्राम है वो कुछ आधी से अधिक सीट पे बनेगा। और फिर हमें हमारी जो शीट का नाम है जिस विधि से हम बना रहे हैं वो भी हमें आगे ऊपर दर्शाना है और साथ ही में स्केल भी दर्शाना है, इसलिए डायग्राम को थोड़ा नीचे की साइड बनाएं, डाउन डाउन की तरफ बनाएं। तो देखिए कुछ इस प्रकार हम सर्वप्रथम एक सरल रेखा खींचेंगे जिसकी लंबाई रहेगी तेरह पॉइंट दो। ये भूमध्य रेखा है हमारी जिसका हमने नामकरण कर दिया है ए तथा बी। अब हम ए बिंदु पर और बी बिंदु पर एक एक लंब डालेंगे, बिल्कुल नब्बे डिग्री एंगल पर लंब डालने हैं ए बिंदु पर और बी बिंदु पर भी। कुछ इस प्रकार हमने ए तथा बी पॉइंट पर लंब डाल दिया है और इस लंब का नाम हमने सी तथा डी रख दिया है और इस लंब का नाम हमने ई तथा एफ रख दिया है। तो देखिए अब हम इस पर अक्षांश रेखाएं दर्शाएंगे। तो ये जो हमारी भूमध्य रेखा है यह जीरो डिग्री हो जाएगी। अब हम इस पर बीस डिग्री की दूरी दर्शाएंगे। तो देखिए बीस डिग्री अक्षांश वृत्त की भूमध्य रेखा से दूरी जो कि हमारी आई है पॉइंट पिचहत्तर सेंटीमीटर। कितनी आई है? पॉइंट पिचहत्तर सेंटीमीटर। तो अब हमें करना कुछ नहीं है, हमारी भूमध्य रेखा से पॉइंट पिचहत्तर सेंटीमीटर का टिक ऊपर और एक टिक नीचे लगाना है और फिर समानांतर ए बी के समानांतर रेखा खींच देंगे तो ये हमारे अक्षांश रेखा को दर्शाएगा। तो देखिए कुछ इस प्रकार से हमने जो 20 डिग्री अक्षांश रेखा है वो दर्शा दी। इनकी दूरी मैं आपको फिर से बता दूं पॉइंट पिचहत्तर सेंटीमीटर जो कि हमारे प्रश्न में दे रखी है पॉइंट पिचहत्तर। अब हम दर्शाएंगे चालीस अक्षांश, चालीस डिग्री अक्षांश वृत्त को। उसके लिए जो हमें दूरी रखनी है एक पॉइंट छः सेंटीमीटर रखनी है ए पॉइंट से, ए पॉइंट से एक पॉइंट छः सेंटीमीटर का टिक ऊपर और एक पॉइंट छः सेंटीमीटर का टिक नीचे, नीचे दक्षिण में दर्शाएगा, ऊपर उत्तर में दर्शाएगा। इसी प्रकार ए पॉइंट पर और इस प्रकार बी पॉइंट पर, और हम फिर से अक्षांश रेखा खींचेंगे ए बी के समानांतर। तो आप देख सकते हैं मैंने चालीस डिग्री अक्षांश रेखा भी दर्शा दी है। ए पॉइंट से दूरी रखनी है हमें एक पॉइंट छः सेंटीमीटर की। ए पॉइंट से ये जो दूरी है चालीस डिग्री अक्षांश रेखा की वो एक पॉइंट छः सेंटीमीटर और इधर भी एक पॉइंट छः सेंटीमीटर है। दोनों पर टिक लगाएंगे, इधर टिक लगाएंगे और मिला देंगे, तो ये हमारी चालीस डिग्री अक्षांश रेखा हो गई। अब इसी प्रकार हम साठ डिग्री अक्षांश रेखा दर्शाएंगे और इसी प्रकार अस्सी को साठ डिग्री की रहेगी दो पॉइंट छिहत्तर और इसकी रहेगी पाँच पॉइंट एक। दो पॉइंट छिहत्तर का अर्थ है ए पॉइंट से दो पॉइंट छिहत्तर सेंटीमीटर ऊपर टिक लगाना एक, और ए पॉइंट से नीचे, और इधर भी ए पॉइंट से बी पॉइंट से ऊपर और नीचे भी बी पॉइंट से नीचे, और इसी प्रकार समानांतर रेखाएं खींचनी है जो कि चालीस साठ डिग्री और अस्सी डिग्री अक्षांश रेखा को दर्शाएगी। तो देखिए कुछ इस प्रकार से स्केल की सहायता से ए पॉइंट से दो सेंटीमीटर लेंगे और छिहत्तर यानी कि सात एम एम से हल्का सा अधिक यहाँ पे इस प्रकार एक टिक लगा लेंगे, इधर भी नीचे भी लगाएंगे। तो ये कुछ इसी प्रकार बी पॉइंट पर भी जो बी पॉइंट है उससे दो पॉइंट दो पॉइंट छिहत्तर सेंटीमीटर का टिक ऊपर और दो पॉइंट छिहत्तर सेंटीमीटर का टिक नीचे। छिहत्तर का यानी कि सात एम एम और आठ एम एम तक नहीं पहुंचना है, थोड़ा सा बीच में ही रुक जाना है आपको, साढ़े सात एम एम। तो देखिए साठ डिग्री दर्शा दी। अब इसी प्रकार हम अस्सी डिग्री दर्शाएंगे और अस्सी डिग्री के लिए हम दूरी रखेंगे पाँच पॉइंट एक सेंटीमीटर की ए पॉइंट से ऊपर, ए पॉइंट से नीचे। तो देखिए अब हमने अस्सी डिग्री अक्षांश रेखा भी दर्शा दी, आप देख सकते हैं ये अस्सी डिग्री साठ डिग्री हमने दर्शा दी है। अब हम इस पर देशांतर रेखाएं दर्शाएंगे। तो देखिए अब हम देशांतर रेखाएं दर्शाने के लिए जो हमारी भूमध्य रेखा है ए तथा बी पॉइंट पर देशांतर रेखा दर्शाने के लिए और उनकी जो दूरी रहेगी उन दूरी को देखिए आपको प्रश्न में यहाँ मिलेगी। दिए गए अंतराल पर दो संलग्न देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी वही हमारी पॉइंट तैंतीस सेंटीमीटर। तो अब हम ए पॉइंट से बी पॉइंट तक पॉइंट तैंतीस सेंटीमीटर के अट्ठारह टुकड़े करेंगे। अर्थात अगर सीधी भाषा में आपको समझाऊं तो अब आपको पॉइंट तैंतीस डिग्री के टिक लगाने हैं और इसमें जो हमारी पूरी ए और बी रेखा है वो अट्ठारह भागों में बट जाएगी और फिर हमें देशांतर रेखाएं खींच देनी है। तो देखिए कुछ इस प्रकार से हम देशांतर रेखाओं को भी दर्शा देंगे। इनकी जो दूरी है वो मैंने आपको बता दी, पॉइंट तैंतीस सेंटीमीटर रहेगी। यह किस प्रकार खींच सकते हैं आप, इसके दो तरीके हैं, या तो आप पॉइंट तैंतीस तैंतीस सेंटीमीटर के दो रेखाओं पर कोई भी या तो सी और ए पर टिक लगा लें और ए और बी पर टिक लगा लें दो बार, और फिर दोनों टिकों को मिलाकर इस तरह खींच लें। या फिर अगर आपके पास सेट स्क्वायर है तो आप सेट स्क्वायर की सहायता से एक बार आपने जब भूमध्य रेखा पर टिक लगा लिया तो सेट स्क्वायर की सहायता से आप नब्बे डिग्री एंगल पर कोई भी रेखा खींच सकते हैं। ये सेट स्क्वायर का काम होता है, ये मूवेबल होता है और ये किसी बिंदु से नब्बे डिग्री एंगल रेखा खींचने के लिए काम आता है। अन्यथा आप स्केल की सहायता से भी दो दो बिंदुओं पर टिक लगाकर और दोनों बिंदुओं को मिलाकर देशांतर रेखाएं खींच सकते हैं। बाद में हम देशांतर रेखाओं के मान दर्शा देंगे। जीरो डिग्री बीस बीस की डिग्री के अंतराल पर दिखाना है हमें, बीस चालीस साठ अस्सी सौ एक सौ बीस एक सौ चालीस एक सौ साठ एक सौ अस्सी तक। इधर हमारा ईस्ट हो जाएगा, इधर वेस्ट हो जाएगा, इधर नॉर्थ हो जाएगा, इधर साउथ हो जाएगा। तो देखिए इस प्रकार हम हमारा स्केल और जो हमारी विधि का नाम है वो हम दर्शा देंगे। और अब हमारे डायग्राम कंप्लीट हो चुका है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सीट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.